पहला ते मैं साड़े महात्मा गांदी जी जीना नूँ अपा सारी प्यार नाल बापू कहने ते इस शब्द दा तुसी आपी देखो मतलब के ड़ा बड़ाए ते खास तो और ते जे बापू दी गल करिये मैं उते तुसी भी जरूर क्योंकि उन्ना दा धिहाडा है आज ते जरूर विजट करके उन्हाद यां चीज़ां जिनीयाँ आप यूज कीतीयां ऊना दा चर्खा सिर्टाश चलाओ दे सी सिर्ट वो ना जेल दे विच आप टेया ओना दे चश्में। पूना दियां जेल दे वेच बनाईयां हुईयां लकड़ दे जुतियां पूना दे बनाए हुए जिड़े भी बरतन पांडे जेल लाच जिदने खाणा खांदे सी एक गाल्दी हरान की मैंनू आज हुई भी कई गल्नासी अपने आपच दस नहीं पांडे उत्ते तुसी देखो हजे की पूरे नहीं एदू बद बाच भी हुए साधा कल्ला देश नहीं बापू नू महात्मा गांधी जी दे मोर देन सौ देश ता लिखे हुए हुए सौ देश ने ओदू बाद होर भी लिखन तो बाद भी होना जित्ते बापू दियां अलग लग उना दे स्टैचूज अलग लग उना दे नौते कोई चीज सौ देश ते उत्ते सैंती 37 कंट्रीज जिड़े सैंती देश ने उना दे आदर मान सिदकार्च जिड़े डाक टिक जड़ी स्टैंप पा उस सारी हैं कंट्रीज दे लगिया हैं 37 ता उना ने बापू दे किड़ा बढ़ी गाला भी उन्होंने अपनी टेकेट पोस्टल टेकेट डाक्ट जारी किती हैं सौ देशंच उना दे नौते जहां उना दे स्टैचू ने जहां उना दे नौते लेबर इश्वर पगवान पाठ पूजाता है ही है पर जे तुसी चंगे कम कर दे हूं उदे नाल भी तुसी इश्वर दे नाल लेडे रब दे हुनने हूं एक जड़ी सफाही है जड़ा स्वाचता अभियान साधे देश दे प्रदान मंत्री जी ने शुरू कीता सी गंदी जी दे पवित्तर दिहाडे थे ते अज मैं देख रहे हैं सी ओही प्रदान मंत्री स्वेरे लगातार जाके बच्चेयां दे नाल होरा नाल जाके सिवा कर रहे हैं स्वाचता अभियान जिड़ा है उनने नू नौ दिता है खास्त और ते अज दे दिन ते ते सारी चाहे मिनिस्टर ने चाहे साड़े वकवक कारी करता तो लेके कोई भी ओदेदारा अज सारे देश देविच सारा दिन एक आर्ज सफाइदा जिड़ा शुरू कीता है ते मैं एक सानू खास्त और ते लिस्टा प्रवाइड करके उनने कल्ले कल्ले दी ड्यूटी लाईया भी तुसी जाके की की प्रोग्राम करना एँ यह उना दी एक गलते सोचा gravy गांधी जी सारयां देसी गांदी जी किसे कई किसे एक दिनी सी तै यह करके प्रभानमंत्री जी ने खास सानू सबनू इंत अंवीच सो देते हैं आ एनु किस तरीके इनल क्योंकि सपार दा त्यांव रखना उननाने अपने पिंडाच अपने महल्याच अपने आले दड़े एज उम्मेवरी अपनी यां जे आपा सफाई रखांगे तो उदे नाल साड़े बमारियां साड़े हेल्थ इशूस साड़ा जड़ा आज दुनियाच आपा विक्सत पारत दी गल कर रहे हैं तो कि में बढूँगा इस सिविक सेंसा जड़ी ओ बहुत जरूरी या प्रदानमंत्री जी ने लाल के लिए तो बोल दे हो ये गल कही सी ते ओ हुन कले कले जंच साड़े ओ चीज ऑनी चाही दिया ते मैं समझना भड़ा फर्क प्या दास साल तो बहुत अज जड़े पेरेंट्स ने जज़े पेरेंट्स कोई भी क्या है जी गल कर भी लेंड कोई कार चौँ कि का तब बच्ची अज स्कूल ना दे जमियाच्छ वे तुसी आँ पच्चे आए ने अज स्कूल ना दे बच्चे नू इस त्रीके ना जड़े टीचर ने जहां ओ अ और नो एदे वारे दासरे या प्राइमिनिस्टर दसनी हा बच्ची अज टोक देन देया अज तुसी देखे ओ पेरेंट्स नो आम तुसी किसना गल करके देखे ओ भी नहीं जी यह चीज किते कागज किते जी खान पीन मार्किट जाने अभी यह चीज नहीं सिटनी यह बहुत आके सानु आप केंदेया बैं जो प्रदानमंत्री जी ने किया जो गंधी जी ने किया उन्हों जरूर अज चंडीगर देविच पंजा जगा तक्रीवन स्वेरे गवर्णर साब ते सारी अड्मिस्टेशन ते साड़ेजला परदान बीजेपी दे सारी एना दी महामंत्री जर्नल सेक्टरी सारे कांसलर्स जा सबने अलग लग जगा जड़िया ओज इस महें देविच जो प्रदानमंत्री जी दा एक सफच्ता लिए अभियां सी ओदेवेच अपना हिस्सा पाया ते इदे इनूं खास्त और ते मोदी जी ने जिड़ा इस नहा देके सानु सफच्ता ही सेवा इस अज जड़ा उना दाए सब देली जड़ा सनु उना ने आप पिजिया आए सवच्ता ही सेवा इसे एक मोटो हो आ आज बापू महत्मा गांदी जी को जिम्सलोयम प्यार से बापू कहते हैं तो आज मैं अभी आपके साथ यहां बीजेपी के प्रेजिन्ट साहब और सारे हमारे लीडर्स हम अभी उपर म्यूजियम देख रहे थे देखो इससे बड़ी कोई बात हो सकती है आप हरान होंगे भी उपर जब मैंने देखा है बापू के नाम पे सौ देश उससे भी ज़्यादा सौ देशों का तो रिकॉर्ड है उपर सौ देश ऐसे हैं सौ कंट्रीज ऐसे हैं जहां पे बापू के नाम पे कोई स्टैचू लगा हुआ है कोई उनकी मुरती लगी है कोई उनके लिए बड़ी और चीज बनी हुई है सौ देश और उपर उनके मान सनमान में 37 कंट्रीज हैं जिनके पोस्टल स्टेंप्स जो डाक टिकेट है वो जारी की हुई है एक एक टिकेट उपर लगी हुई है और आप जानके यह सब को पता ही है कारण क्या था उस टाइम गांधी हमने चर्खा के सामने हमने समने तस्वीरें कचाई क्योंकि उस टाइम क्या था भी हमारी फसल होती थी पैदावार हमारे होती थी कॉटन कपास और उसे लाग लजा के कहीं मैंचेस्टर में और जगा जाके उसे बनाके पैसे कमाई जात भी क्यों तो उसके बाद ये एक अजादी के लिए जो बहुत बड़ी लड़ाई शुरू हुई उसमें एक चरका ही बहुत बड़ा जो एक चिन बना जिसके वजह से हमें आज अजादी मिली है उसमें एक बड़ा रूल चरके का है चरके के बाद आपको याद होगा एक जिसे नमक नून दा एजिटेशन जरा कहने है उस सारा नमक जो है वो भी यहां से विदेशों में लेके जाते थे वो 1930 में तकरीवन एक बाद शुरू हुआ तो ये कुछ चीजे हैं जो हमारे सामने हैं जो गांदी जी के नाम पे और गा कपड़े की मूवमेंट चल रही थी कपास की चरके से तो उस टाइम उन्हें ने सोचा कि जब लोगों को मिलते थे तो भी लोगों के तो देश में तन पे कपड़ा नहीं तो उन्होंने अपने कपड़े भी चाए ठंड हो चाहे कुश हो अपनी दोती भी जो अपने वस्तर थे उनको भी उन्होंने अपने आपको जैसे गरीब को देखते हैं उसके वास बस्तर नहीं है वो तकलीफ मुझे भी पता लगे आपनी धोती जो डालते थे वो आदी कर दी थी और ये नहीं किसी को चाहे कोई बड़ी से बड़ी कोई मीटिंग है उसमें भी वो फिर वही तक बापू का असली जो बापू कहने को तो बहुत बापू का नाम लेते हैं लेकिन बापू के दखाये हुए नक्षे कदमों पे कौन चल रहा है वो नरेंदर मोदी जी हमारे परधान मंतरी जी चल रहे हैं जिन्होंने लगातार लाल किले से बात की और आज दस साल हो गए है स्वच्चता अभिहान को और आज उन्होंने नारा दिया है स्वच्चता ही सेवा क्योंकि गांदी जी ने ये कहा था इश्वर के पास जाने के और बहुत तरीक हैं लेकिन एक सफाई अगर हम इस से लोगों को बमारियों से दूर करते हैं और चीज़ें करते हैं वो भी एक इश्वर के पास आपको लेके जाता है तो इसलिए हमें जादा से जादा इन चीज़ों पर जोर देना चाहिए और मकस्द क्या है ये सारी चीजें करना जो आप मीडिया में कवर करोगे मीडिया में बड़ी बड़ी फोटोज आएंगी आप दिखाओगे इससे मैसेज क्या यही है प्राप्रदान मंत्री जी का आज हर चीम मिनिस्टर हर प्रेजिडेंट हर कॉंग्रस पार्टी की तुछ बात छोड़िये वो तो गांदी जी को शयद भूल बाल चुके हैं पर बीजेपी आज हर जगा एक एक वर्कर जैसे पचास जगा आज चंडीगड में गुवर् लोग मोदी जी को प्यार करते हैं और यह बीजेपी ने खास तोर पे आज प्रोग्रम इसके बाद हम क्योंकि खादी का एक बहुत बड़ा रोल रहा है हम चार बजे जो सब बीजेपी के वर्कर कारी करता लीडर हम कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज चोटी यह नहीं कोई ब लोग मोदी जी और बीजेपी के खास तोरते उनसे जुड़े हुए काम जो हैं सफाई और खादी दोनों चीजें आप सारे देश में क्योंकि अगर खादी डालेंगे और खादी ख्रीदेंगे तो खादी बड़ेगी तबी बाकी बड़े बड़े ब्रैंड तो मॉल्स में और सब जगा हम ख्रीद आई है इस दिन आज के दिन गांदी जी के नाम पर हमें खादी की चीजे खादी के बस्तर खादी की चीजें ख्रीदनी चाहिए जिससे हमारा खादी का बिजनस कारोबार भी बड़े और खादी का एक मैस्व है लोगों के अंदर नहीं जनेशन के प्रोग्राम एक बड़ा हुए जी दे उत्ते भी कि में एदे उत्ते रोक लॉनी हैं क्योंकि एचीजां जड़ियां ओंदियां हैं लीगली नी एल्लीगली ओंदियां तो दे उत्ते सानूं भी उचीज लेयां कौन रहे हैं ौचीज करके में आज आपडा कर रहे हैं कापड़ा है अपना कपड़ा अपनी कौटन मीुदया आपड़ा तो दुनिया उदा नौ वां ते आपपा चाहिना तो ल्याक करना किया पर हां असी सक्ती भी बड़ी कर रहे हैं इच ए भी मैं जुरूर होते कि हाए बड़े अलग अलग अजैंसीज दे लोग भी सीगे जुड़े होए रटायड लोग भी जुड़े होए सीगे जिदे विच एदे वेच कला प्लेंटीज नहीं बड़ी हैवी प्लेंटीज होनी है चाहिए थे थोड़ा कनून सक्त फिर अपा कहा दिने आपर सक्त पर जे सक्ती नहीं करांगे ते फिर उदे बंदा सुदर्दाव नहीं गाराना में रावल गांधी ने बोला है एक एक कंग्णा लगां देश के पिता नहीं तो लाल होते हैं तन्या बारत माइब बंकरने अमारत की माह यह लाल तो उन्हें ने सद्धा एक एददे राश्ट प्रता नहीं है लाल आगे लाल अगे लिए अधिक प्रफू ने की किया सी विजे बुरा सुन देंओं आपने कानबंद करते है सर राहूल गांधी की तरफ से परधान मंत्री पर लगाता निशाना साधा जा रहा है हर्याना विदान सवा चुनाब में रेलियों के दोरान की देश का पैसा जो है लूटकर अंडानी और अंबानी को दिया गया है और हर्याना खास्तौर से विरोजगारी की तरफ बढ़ है आपका इस पर क्या क्या है राहूल गांधी को समझ बहुत देर बाद आती है इनुख जो समझ आए वह बहुत देर बाद आती है उसे यह पता होना चाहिए अलेक्शन हार जीत होती रहती है अब बता दो भी सबसे बड़ा अगर किसी ने हर्याना में अगर मैं बात करूं अगर सबसे ज़्यादा जमीने, किसानों की लेके, ये रिकॉर्ड है आपके सामने आप निकाल भी लेना, अगर एक इसमें एक परसंट भी कोई फर्क हुआ, सबसे ज़्यादा जमीने, जो किसानों की लेके आप गड़गाओं चले जाओ, फ्रीदाबाद चले जाओ, आप औ वो इनके लीडर हैं, उनके जमाई राजा की बात करो, सारा हर्याना तो लूट के उनको दे दिया, अब बहुत केस भी चल रहे हैं, जिसमें आप जानते हैं, वो कोट डिसाइड करेगा, वो गॉर्मेंट ने तो उसमें कुछ नहीं करना, पर सबसे ज़्यादा अगर केस प्र वो बी उनके नंबर में आते हैं, उनके सात में रहते हैं, जमाई एक ही हैं, उनसे ही पूछ ले भी उनसे पूचने अरबानी में बैससे और करनातकके भी भी काब Secret के अधिर के रीजुए कभी पीछे हटता है जो एक वार सोच समझ के ब्यान दिया जाता है और पीछे हटने की आदत बिल्कुल पंजाबियों की ना है ना हटेंगा यह जगा मिलिये आपको मेरे तिमयत मैं आप तो आपके सामने खड़ा हूँ मैंने ये बात कही भी राहूल गांधी ने जो कहा राहूल गांधी मैं इस वाद में जब उन्होंने सिखों की बात कि उसमें उन्होंने कहा भी कड़ा नहीं डालने दिया जब पगड़ी नहीं डालने दी जाती और गुर्दवारे नहीं जाने दी यहां कितने लोग पगड़ी वाले बीडिया में भी खड़े हैं मेरे को उल्टा क्वेशन कर ले मेरे को पूछले भी हाँ नहीं जी नहीं हमें यहां नहीं जाने दिया जा रहा तो मैं इनकी बात माननूँगा जो राहुल गांदी के रहे एक भी जो पगड़ी धारी सिख यहां पे खड़ा है कोई कैदे मुझे भी हमें गुर्दवारे जाने से रूपका जा रहा है तो यार उस पे आप मेरे पे F.I.R दर्ज कर रहे हैं मतलब तंदूरों में डाला ये लोग वो हैं और दूसरी बात मैं राहुल गांदी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ पणजाब के भी सारे कांग्रस के लीडर और भी राहुल गांदी तो क्योंकि उनको तो जो बताया जाएगा वो इबोलेंगे खुद वो है नहीं कल जैसे अब मंदर अरे राम जी का वो नाच गाना बना रहा है उसको अब जलेबी वो फैक्टरी में बना रहा है उसको यही नहीं पता कल वो जलेबी की बात कर रहे थे जलेबी कहते फैक्टरी में बनती है कौन सी फैक्टरी है भी जिसमें जलेबी कौन सी फैक्टर लोगों को नौकरी मिलेगी जिलेबी थे उन मैंनू दसो केड़ी जिलेबी केड़ी एह जी जी ते पंजाह हजार लोग का नूँ नहीं एता मुरूती अड़े नहीं दे सके जड़ी ए जलेबी अर्याने चिक राती है मैं तब अन्हादी सोच थे और दूजी एकमन और एदे जिलेटे जवाब दें जो हमारे बहुत बड़े जो कीरतनी जत्था वडाला सहब उनको जो अमेरिका में मैं अमेरिका को भी सरकार को भी लेटर लेकूंगा अपने सरकार की तरब से भी वहाँ ये कभी भी किसी से के साथ हीँ होना नहीं चाहिए पर जब वो तो अमेरिका में यह हुआ और सारे मीडिया प्रोसपारा कौणिया बोला और यह आदमी अमेरिका में बोल के आया और कुछ दिन बाद में यह प्राप्लम इसकों तो इसको क्या समझे हैं? तो इसको क्या समझे हैं?